प्रेंड्स, तमारा स्वागे छे मारा कीचेन मा, आजे आपड़ा बना विश्यू शियालानी ठंडी माटे घरमा गरम वेज़िटेबल सुप बना विश्यू आ सूप तमें वेटलोस मा, शर्दी उद्रस मा पण पण पेशको एटलो टेस्टी उ लागे छे औने एकदम सिंपल जटपट बनी जाशे चो तमने मारी रेस्पियों गमती होई आना जो सुधी चैनल ने सब्सक्राइब नो करिऊ होई तो सब्सक्राइब का जो अने बाज मा आपले गण्टी ते बावचो एटले नवी नवी रेसिपिना नोटिफिकेशन आवे तो आ सूप आपड़े होटल स्टाइल बना विरया छी है तो एमा एक स्टॉक वापरवा मा आवे वेजिटेबल स्टॉक तो वेजिटेबल स्टॉक छे ए आरिते तमे लीला धाणाना डांडला कोबी नो उपर नोजे हाड़ पाठ होई ए साथे आपड़े फ्लावर नोजे हाड़ पाठ होई ए आरिते लही लेशु गाजर नो उपर नो भाग होई ए पण लेवानो एक टुकडो आदुनो अने च कच्री वाटेली लसन्नी कड़ियो एना फोत्रा नती काटवाना अपड़े स्टोक गाड़े ने उमेरी शु। साथे गाजर नो हाड़ पाट उपर नो होई ए ना टुकडा अने मैं कोबी अ फ्लावर अने लिला धाना थोडो रफली मैंने कट करी उमेरी दीदु। एक मिन अठी कप जेटलू पाणी उमेरी देशु। तो यह मैं उकलतु गरम पाणी उमेरी दीदु छे अने हवया स्टोक ने आपड़े 10 मिनिट जिव। उकलवा देवानू छे। साथे मैं एक चोथाई कप जेटला दुधी ना टुकडा पाण उमेरी दीदा छे। तो ए 10 जिना जिना कटकरी ने तैयार करी लिधा छे। तो यह शागभाजी नू प्रमाण तमें गम्मे ते रीते वधू ओछु करी शको छो। एक डुंगड़ी 10 ती बार फण सी, 8-2 कप जीनी कटकरे लिकोबी, 8-2 गाजर, 1 कैपसिकम, फ्लावर, अने मैं ओरेंज मरा पासे गा जल लई शको छो। तो आरीते हवे स्टोक ने उकड़ता लगभग 10 इक मिनिट जीव। थय। छे मिडियम फ्लेम पर 10 मिनिट जीव। आरीते तमारे उकड़वा देवानू एटले वेजिटीबल नो बधो छे टेस्ट होए ए पाणी मावी जशे। एटले 10 मिनिट पछे आ एक विक्सुदी रेफरिजरेटेर मां स्टोर करी शको छो। तो जरूरी न थी के बद्धो वापर वो तमे 1-2 कप पण उमेर्शो सूप मां तो पण एननो टेस्ट आवी जर्शे। तो स्टोक ने उस साइड मां मुकिष अवे सूप बनावा माटे 2 टी इस्पूंज एटल डूंगडे उमेरी अने इने 2 मिनिट जिवू मिडियम फ्लेम पर आरीते साध्रई लेशो। गैस नी फ्लेम मिडियम हाई राखेशू। तो इया जो तमने लागे के तेल ओछू छे तो तमे उमेरी शको छो हून ना थी उमेरी रे। हवे आपणे तो मैं इने लगभग 2-3 टीबल स्पून जेतला फ्लावर ना जीना करेला टुकडा साथे फणसी 10-12 जेतली जीनी आरीते चौप करवानी अने 2 गाजर। तो लगभग मैं या एक चोथाई कप थी थी थोड़ू पर लाल गाजर अने एक चोथाई कप जेतलू ओरेंज गाजर में उमेरी दीदू छे मिक्स करी अने 2-3 मिनिट जेवू आपड़े अने मिडियम हाई फ्लेम पर साथ लेशू एकले शाकभाजी क्रंची रेशे सूप मा अने बो सर्वेवयनों टेस्ट आउशे तो मिक्स करी लगभग मैं 2 मिनिट जेवू एने आरीते साथ ले लेदू छे हवे आपड़े एमा कोबी साथे साथे कैपसिकम उमेरी अने पाछो आपड़े एने 2-3 मिनिट जेवू साथ ले लेशू गेस नी फ्लेम मिडियम हाई राखी शू हवे आरीते 2 मिनिट जेवू था एटले जे वेजिटेबल स्टॉक बनावे ओछे एमे बधोज उमेरी चे तो तमारे थोडो पाणी अनने थोडो आस्टोक उमेरी वहोई तो पन चाले मिक्स करी देशू अने हवे आपड़े एने एकवार उकलवा लागे त्या સુદી થવા દેશુ આરીતે ઉકળવા લાગે આપડેમાં પાણી ઉમેરી દેશુ તો હજી મેએમાં બેથી અડી કપ જેટલ પાણી અને સાથે આપણે એમાં બે ટીબલ સ્પુન જેટલો કાણ્ફફલોર ઉમેરી અને આરીતે ગોળી મીકસ કરી તો જી કાણ્ફ્લોર આપણે ઉમેરીઓ છેના લીદે થેને સુપ તમારુ જાડુ થશે થોડુ આરીતે ઉકળવા લાગે એટલે અડ્ધી ટીસ્પુન મરીનો પાવડર આને અડ્ધી ટીસ્પુન આપણે સોયા સોસ તમાએ ઇંયા ડાક સોયા સવા મંજાવ સુપ જેઓ થોડો ટેસ્ટ આવશી એટલા માટે માટે મે થોડો સોયા સોસો ઉમેરેઓ છે તો ઉપરથી જે આપણે પાણી ઉમેરી વેના હીસાબે મે એક ટીસ પૂથી થોડુ ઉપર મીઠુ ઉમેરી દીદુ આને હા પે એવું ટેસ્ટી એવું આ સૂપ છે એતમે એકવાર જરુથી ટ્રાઈ કરજો તમે બોજ ભાવશે અને આ સૂપ છે એતમે જટ પટ બનાવી ને રેડી કર ઇશકો છો જો સ્ટોક તમારા પાસે હોઈ તો તમે જો ઇશકો છો એકદમ જોરૂથી જાણાવજો અને જો રેસીપી ગમી હોઈ તો વીડીઓ ને લાઇક કરજો શેર કરજો અને મારા ચેનલ લે જેતેબાજ કરજેતે અન હીયવજેતેને સેપીચેતે વીતેક કરાજેતે પટેતેય ગાજેતેતે ભાજેતેય કરારિ